दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल परीक्षा चैनल में। दोस्तों आज जॉब लेके आया हूँ जम्मू एंड कश्मीर की जो जॉब्स निकलती हैं, प्राइवेट हो या गवर्नमेंट, हम आपके लिए सबसे पहले लाते हैं। तो आज भी ऐसी एक जॉब लेके आया हूँ जो सिविल सेक्रेटरीट में जॉब निकली हुई है। तो इसकी मैं डिटेल दे देता हूँ आपको, क्या क्या बेसिक है, कहाँ आपको अप्लाई करना है, सब चीज़ें आपको मैं बताने वाला हूँ। तो जो सबसे पहले मैं बता दूँ, PMRU में जो जॉब निकली है प्राइस मॉनिटरिंग एंड रिसोर्सेज यूनिट की, काफ़ी अच्छा एक, एक मतलब डिपार्टमेंट हम इसको बोल सकते हैं, जिसमें काफ़ी अच्छी जॉब है, सैलरी भी काफ़ी ज़्यादा है। और उसकी जो जॉब निकली है, एलिजिबिलिटी क्या है, सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या है, लोकेशन क्या रहने वाली है, वो सब मैं आपको बता देता हूँ। सबकी सबसे पहले जो जॉब है वो है प्रोजेक्ट कोऑर्डिनेटर की, जिसकी सैलरी 45,000 है पर मंथ। और जो इन्होंने मांगा है वो बैचलर डिग्री होनी चाहिए फार्मेसी में या मास्टर डिग्री होनी चाहिए फार्मेसी में। दो साल का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा है और एज पैंतालीस साल तक है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी आपकी सिलेक्शन किस बेसिस पे होगी, देखो इसमें जो बैचलर डिग्री की है जिसने फार्मेसी में उसको 60 पॉइंट्स मिलेंगे और जिसने मास्टर डिग्री की है उसको 70 पे, मतलब 70 पॉइंट्स मिलेंगे। फिर जिनका दो साल का एक्सपीरियंस है 10 पॉइंट उसके रहने वाले हैं। फिर आपका वाइवा वॉइस इंटरव्यू होगा जो 20 पॉइंट उसके रहने वाले हैं। तो जो लोकेशन होगी वो इनकी वही है, office of state drug controller Jammu में भी है ये। तो नेक्स्ट जो है ये काफ़ी अच्छी है फील्ड इन्वेस्टिगेटर की, जो पच्चीस हज़ार उसकी सैलरी रहने वाली है। बैचलर डिग्री फार्मेसी में होनी चाहिए, दो साल का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा हुआ है और साथ में एज कहाँ है, पचतालीस साल, काफ़ी ज़्यादा एज है। और अगर जिसने बैचलर डिग्री की है फार्मेसी में सत्तर पॉइंट उसके गिने जाएंगे और जो दो साल का एक्सपीरियंस अगर उस बंदे को है तो दस पॉइंट उसके गिने जाएंगे। बाकी आपका इंटरव्यू वो होगा, वाइवा वॉइस होगा बीस पॉइंट का, और जो ऑफिस वो state drug controller same office. फिर जो नेक्स्ट जॉब है वो ग्रेजुएट वालों के लिए डाटा एंट्री ऑपरेटर की, सैलरी उसकी फिफ्टीन थाउजेंड रहने वाली है। वो ग्रेजुएट है, जहाँ उसने ग्रेजुएट से सिमिलर कोई डिग्री की है, बीटेक की है, जहाँ जो भी है, उसको नॉलेज होना चाहिए कंप्यूटर का, जैसे विंडोज़ हो गया, एम एस ऑफिस, इंटरनेट वगैरह का, क्योंकि डाटा एंट्री ऑपरेटर का काम वही है कि डाटा जो भी रहेगा उसको अपलोड करना है ऑनलाइन। और जो ग्रेजुएट होगा सत्तर पॉइंट उसके रहने वाले हैं, एक्सपीरियंस एक साल का एक्सपीरियंस है अगर आपको, दस पॉइंट उसके रहेंगे। वाइवा वॉइस होगा, इंटरव्यू होगा बीस मार्क्स का, ये सब, और बाकी डिपार्टमेंट वही रहेगा। तो अभी मैं बात करता हूँ आपको अप्लाई कैसे करना है इसके लिए। अ, इसकी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन भी हैं, वो मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, उसके बाद मैं आपको बताऊँगा कि आपको अप्लाई कैसे करना है। तो सबसे पहले कि आपका डोमिसाइल होना चाहिए J&K का, और candidate should be dedicated, hard working, willing, मतलब वो हार्ड वर्किंग वगैरह होना चाहिए, डेडिकेटेड होना चाहिए जॉब के रिलेटेड, और मतलब घूमने लायक हो, मतलब क्योंकि जो फील्ड वर्क का काम रहेगा वो आपको पूरे कहीं भी जाना पड़ सकता है, तो उसके लिए वो होना चाहिए। और जो सिलेक्शन होगी वो मेरिट बेसिस एप्लीकेशन होगी, प्रिस्क्राइब फॉर्मेट में आपको सबमिट कहाँ करवानी है, जो इनका आपको जहाँ तो जो office of commissioner food drug and administration या सिविल सेक्रेटरीट जम्मू में आपको ये सबमिट करवानी है। अभी मैं आपको बताता हूँ कि आप कॉन्टैक्ट नंबर क्या है, इनका मेल वगैरह कर सकते हो आप। तो ये है सी एफ एस जे, आप नोट कर सकते हो फ़ोन नंबर वगैरह। और जो एप्लीकेशन फॉर्मेट अटैच्ड होगा करके आपको डॉक्यूमेंट्स क्या क्या है साथ फॉर्म, एप्लीकेशन फॉर्म के साथ date of birth certificate, domicile certificate, degree जो भी आपकी डिग्री ग्रेजुएट हो या जो भी, फिर जो मार्कशीट है ऑल सेमेस्टर की वो, एक्सपीरियंस अपना, फिर इन्होंने कहा है कि अगर जो इनको चाहिए वो नहीं मिलेगा आपको ये वो रिजेक्ट कर सकते हैं बिना किसी इन्फॉर्मेशन के। तो ये आ गया इनके मेल वगैरह। तो इसको अप्लाई कर सकते हो आप जाके, और अपना आप फ़ोन करके भी पूछ सकते हो तो कि क्या क्या प्रोसीजर है। फ़ोन नंबर इनका दिया हुआ है, नोट कर लीजिए, मेल करके पूछ सकते हो। बाकी ये था आज का जॉब। बाकी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ऐसे ही आपको जॉब अपडेट मिलते रहेंगे। बाकी जे के बैंक की प्रिपरेशन हमारे चैनल पे कंटिन्यू चल रही है। डेली हमारा जो डाउट सेशन होता है Whatsapp Group पे वो है। बाकी हम बात करें जो करंट अफेयर्स की वीडियोस वो आ रही हैं, ट्रिक्स आ रही हैं, तो काफ़ी चीज़ें आपको इस चैनल पे मिल जाएगा फ्री में। तो उसके लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को दबा लो, जैसे वीडियो डालेंगे हम आपकी तरफ जरूर पहुंचेगी। Thank you guys.